पिछले कुछ वर्षों से लगातार प्याज एवं लहसुन की खेती करने वाले किसानों को प्रतिकूल मौसम एवं भाव कम रहने के कारण घाटा उठाना पड़ रहा है, जिसके कारण किसानों ने देश एवं प्याज का रकबा कम कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप अब लहसुन का उत्पादन इस वर्ष बहुत कम आया है। वहीं दूसरी ओर डिमांड अधिक होने एवं उत्पादन कम प्राप्त होने से लहसुन के भाव में लगातार तेजी बनी हुई है। रबी सीजन के पहले टॉप क्वालिटी लहसुन के भाव पैंतीस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए थे। इसी बीच लहसुन के भाव को लेकर एक और बड़ी खबर यह आ रही है कि वैश्विक स्तर खासकर चीन में लहसुन का स्टॉक घट चुका है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार लहसुन का स्टॉक चीन में अब तक इतिहास के सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। यह रिपोर्ट आते ही लहसुन में स्टॉक की लेवाली बढ़ गई है। जिंजियांग काउंटी लहसुन उद्योग एसोसिएशन जिंजियांग की रिपोर्ट के अनुसार चीन का वर्ष 2023 का बुआई और रकबा असामान्य रूप से 20 परसेंट तक कम रहा था, जिसकी असर वर्ष के आखिरी महीने अर्थात मई 2024 में दिखना शुरू हो गया है। चीन में पुराने लहसुन का स्टॉक इतिहास के सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। योहांग डेटा टीम के द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक मार्च महीने में करीब तीन लाख साठ हजार टन की निकास के साथ चीन में तेरह लाख टन स्टॉक बचा था। अप्रैल में चीन ने तीन दशमलव सात पाँच लाख टन की निकास के साथ करीब नौ दशमलव पाँच लाख टन का आधिकारिक स्टॉक बचा है। चीन का रेगुलर निकास नई फसल शुरू होने में अभी एक से दो महीने लग सकते हैं। इसके बीच में फेस्टिवल के बाद चीन की लोकल ग्राहकी भी काफ़ी रहती है। इस वजह से नई फसल की शुरू में चीन स्टॉक के अंतिम स्तर पर पहुंच जाएगा, जो ऐतिहासिक होगा। दूसरी तरफ हर एरिया में फसल में उत्पादन कमजोर और कम होने की रिपोर्ट आ रही है। ऐसे में माना यह जा रहा है कि मौसम की प्रतिकूलता से इस हिसाब से आने वाले पूरे साल में चीन एक उच्च स्तर के लेवल से ही व्यापार कर पाएगा। चीन एवं विश्व के अन्य देशों की रिपोर्ट को देखते हुए जानकारों का मानना है कि आने वाले दिनों में लहसुन के भाव में तूफानी तेजी देखी जा सकती है। लहसुन की आवक अब कम होने के बीच ही व्यापारियों के साथ ही अब किसानों ने भी स्टॉक करना शुरू कर दिया है। वहीं लहसुन की मांग बढ़ने के साथ ही भाव बढ़ने की संभावना रहेगी। हालांकि ज्यादा मंदी आने की संभावना नहीं है। Bureau report, Market Times TV.